बेकी बस स्वागत अब सभी का बात करते अगली खबर की पलवल के गाउं मित्रॉल के सरपंच ने गाउं को सीसी टीवी कैमरे की निगरानी में किया गाउं के सरपंच जोगेंदर चोहान ने बताया कि उन्होंने गाउं की सुरक्षा के लिए गाउं के हर चुराहे पर और गाउं की मुख्य मुख्य गलियों में ये सीसी टीवी कैमरे लगाए है सरपंच ने कहा कि उन्होंने गाओं के स्कूल को भी कैमरे की निगरानी में किया है ताकि स्कूल में आने जाने वाले अध्यापकों के बारे में और स्कूल में आने जाने वाले लोगों के बारे में और बच्चों के बारे में ये पता चल सके कि वे किस समय पर आ रहे है और किस समय पर जा रहे है सरपंच ने कहा कि गाउं को प्रदेश के नंबर वन गाउं बनाना जाएगा उसके लिए वे प्रियास में लगे हुए है जिले पलवल का गाउं में तरॉल बना जिले का नमबर वन गाउं क्योंकि गाउं के सरपंच में गाउं को कैमरे की निग्रानी में कर दिया है और ये गाउं प्रदेश का दूसरा गाउं बन गया है आपको बता दे कि सरकार के दुआरा अपकी बार पड़ी लिखी पंचायत बनाने का असर दिखाए दे रहा है क्योंकि अबकी बार पंचायतों में चुने गए पड़े लिखे गाउं के सरपंच और पंचर की सोच गाउं के विकास की तरफ है। आने वाले अध्यापों को के बारे में यह पता चल सके कि वे स्कूल में कब आयों और कब गए और कैमरे से बच्चों की भी निगरानी रहेगी वह उन्होंने बताय कि कैमरों के लिए कंट्रोल रूम बनाया गया है जिस पर रात के समय एक युवक्की और दूसरे युवक्की के लिए और खासकर युवाओं के लिए कुछ नया करने के लिए जा रहे हैं जिसका गाओं के लोगों को और खासकर युवाओं को बहुत लाब होगा केमरा दो लाग पश्कुन अर्यार के लिए इवन हमारी जो कुन लागता है तो मैं क्या और भी के लिए कि आवसकता नूसार होगी हो समूसार केमरे लगवाई जाए